कोरोना वाइरस की वज़े से लोगों के बीच एफ वाहे फैल गई है कि सब कुछ बंद हो जाएगा कहीं से भी कुछ नहीं मिलेगा इसी के चलते लोग अपने घर में सामान स्टॉक करके रख रहे हैं जिसकी वज़े से बाजार में दामों में पढ़ोतरी हो रही है जैसे कि आलू के बढ़ते हुए दाम इसी परिशानी से बीते दिन रश्मी देसाई का भी सामना हुआ ज़रा देखिए कैसे रश्मी देसाई आलू के भाव कम कराती नजर आई तीफ तीफ आलू को दो किलोगा जी हाँ बिग बॉस की हाइस्ट पेड कंटेस्टेंट आलू के दामों से परिशान हो गई वेल मजाग को एक तरफ लखे हम अपनी इस रिपोर्ट में आप सभी से ये कहेंगे कि हमें कोरोना वाइरस से साथ मिलकर लड़ना है इस वक्त आप सिर्फ अपने बारे में नहीं पूरे देश के बारे में सोचिए और गौर करने वाली बात ये है कि अगर कहीं कुछ बंद होगा तो सरकार इसके लिए पूरी तयारी करेगी सरकार इसके लिए एडवाइजरी जारी करेगी अचानक से कहीं भी कुछ भी बंद नहीं किया जाएगा इस तरीके से पैनिक करने से आप सिर्फ चीजों के दाम बढ़वा रहे हैं मेहंगाई बढ़वा रहे हैं और कुछ भी नहीं पाइनल काट न्यूस डेस्क